तो गाइज़ किसी का ये सवाल आया था कि मेरा जो बैकग्राउंड है, मैंने अपना बीए कंप्लीट किया है और बीए के बाद मैंने ये जॉब ज्वाइन करने की कोशिश की, इंटरव्यू देने की कोशिश की Digital Marketing में, और मुझे वहाँ पर बोला गया कि जस्ट because हम आपको नहीं ले रहे हैं क्योंकि आपका जो बैकग्राउंड है वो है बीए और एमबीए नहीं है, आपका बीबीए नहीं है, इसलिए हम नहीं दे आपको हायर कर रहे हैं। और अगर आपको Digital Marketing में रहना है तो आपको एमबीए और बीबीए करना पड़ेगा। तो इसी के ऊपर आज हम बात करने वाले हैं। Welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम है अनीश सिन्हा और आप देख रहे हैं हैशटैग Window. Instagram पे फॉलो नहीं किया है तो Instagram की आईडी यहाँ पर कहीं पर दिख रहा होगा, अनीश के सिन्हा, तो जाके फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, किसी ने ये सवाल किया कि आप पहले बात करते हैं कि बैकग्राउंड कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कि Digital Marketing का बैकग्राउंड, कि हाँ जो बैकग्राउंड चला आ रहा है आपका, आपने टेंथ किस में किया, ट्वेल्थ किसमें किया, आपने ग्रेजुएशन किसमें किया, कितना मैटर करता है। अब एक बात बताता हूँ कि अगर आप बैंकिंग सेक्टर में हैं या फिर आप मार्केटिंग या सेल्स में हैं, तब आपका बैकग्राउंड देखा जाता है, क्योंकि जो Digital Marketing है वो बिल्कुल ही डिफरेंट फील्ड है। ठीक है, अगर आप बैंकिंग में हैं तो आपने ट्वेल्थ में अगर कॉमर्स लिया होगा, आपने आ, अपना ग्रेजुएशन जो है वो भी आपने कॉमर्स में किया होगा या फाइनेंस में किया होगा या फिर एमबीए भी किया होगा, उसमें फाइनेंस में किया होगा, फिर आपका आपकी एंट्री हो सकती है, बैंकिंग लाइन हो जाए या फिर सीए हो जाए, कुछ भी आपने अकाउंट से रिलेटेड जो होगा तब हो सकता है। Digital Marketing कोई ऐसा प्रोफाइल नहीं है जिसमें कि आपका बैकग्राउंड चेक हो कि नहीं आपका टेंथ भी आईटी में होगा, ट्वेल्थ भी आईटी में होगा और आपको आपका ग्रेजुएशन भी आईटी में होगा और फिर एमबीए भी आईटी में होगा, तब आप Digital Marketing कर सकते हैं। ये कहीं से भी लॉजिकल नहीं है। और क्योंकि Digital Marketing का ऐसा कोई कोर्स नहीं है कि हाँ कि चलो कोर्स मतलब कि आप छोटे मोटे कोर्सेज होते हैं, ये कोई बहुत बड़ा वास्ट चीज़ नहीं है कि नहीं आपका ना ट्वेल्थ भी Digital Marketing में हो या फिर आईटी में हो, उसके बाद आपका ग्रेजुएशन भी आईटी में हो या बीबीए में हो, बीए हो, ऐसा कहीं नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ रिजेक्ट करने के बहाने हैं आपके, मतलब कंपनी वाले सिर्फ और सिर्फ रिजेक्ट करते हैं, इसी बहाने से आपको किया होगा रिजेक्ट, बाकी ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपकी समझ लीजिए, आप मेरी अगर मेरी कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी अच्छी है और मैं आपसे काफ़ी अच्छे तरीके से बात कर रहा हूँ, मेरी आईटी स्किल्स भी अच्छी है, मैंने एक फंडामेंटल कंप्यूटर कोर्स किया हुआ है जिसके कारण मैं आराम से सर्च कर लेता हूँ, सबमिशंस कर सकता हूँ, ऑफ पेज एक्टिविटी मुझे मालूम है, Digital Marketing से रिलेटेड जो भी चीज़ें चाहिए वो सारी चीज़ें मुझे मालूम है। तो आप मेरा बैकग्राउंड क्या देख रहे हैं, उसमें रिजेक्ट करने का सवाल ही नहीं उठता है।
मैंने अभी तक हार्डली किसी ने बोला, ये फ़र्स्ट टाइम मैंने देखा ये कमेंट जिसने लिखा था कि मुझे बीए था तो मुझे रिजेक्ट कर दिया। तो बैकग्राउंड उतना मैटर नहीं करता है जहाँ आप एंट्री कर रहे हैं Digital Marketing में। तो अगर कोई ऐसा बोल रहा है तो वो सिर्फ एक बहाना है, आप बिल्कुल उन पर फोकस मत कीजिए, आप बस इंटरव्यू देते जाइए, आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक दो इंटरव्यू से काम नहीं चलेगा। मैं आपको एक सजेस्ट कर देता हूं कि हर तरह की कंपनी मार्केट में बैठी हुई है और रिजेक्ट करने के ना बहाने भी होते हैं कि हाँ हमारा ये इशू है, हमारा वो इशू। तो मैं आपको बहुत ही क्लियर बोल रहा हूँ, इंटरव्यू देने के जो फ्रीक्वेंसी है वो बढ़ा दीजिए। आप अगर एक दो इंटरव्यू दे रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि पांच इंटरव्यू दें, क्योंकि हर तरह के लोग और हर तरह की कंपनी मार्केट में भरी पड़ी है। और अगर आपने उस पर फोकस नहीं किया कि जल्दी से जल्दी ज़्यादा इंटरव्यू दें तो आपकी जॉब भी लगने में काफ़ी लेट लग जाएगा। बहुत लोग हैं जो कमेंट कर रहे थे कि दो से तीन इंटरव्यूज़ मैंने दे दिए हैं, बेकार है, नहीं लग रहा जॉब। अरे भाई, दो से तीन कंपनी जो आपने दिया, हो सकता है वो बेकारी कंपनी हो, वो लेने के मूड में ही ना हो, उनके वो बजट ही नहीं होगा जो सैलरी आप डिमांड कर रहे हो, या फिर वो कंपनी सिर्फ इसी तरह वॉक इन करवा रही हो लोगों को, एचआर अपना नंबर्स बनाने के लिए भी इंटरव्यूज़ लेते रहते हैं। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, इतना ज़्यादा डीमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। मैंने देखा हुआ है हर तरह के लोग जो बीए भी किया हुआ है जिन जिन्होंने उन वो या फिर बीकॉम भी किया हुआ है उन्होंने, वो भी Digital Marketing में अच्छा जॉब कर रहे हैं, अच्छा पैसा कमा रहे हैं। बस मैं आपसे आप लोगों से ये ज़रूर बोलता रहता हूँ कि एमबीए ज़रूर कर लीजिए, कि मास्टर्स आज की डेट में देखिए एक टाइम आएगा जब मास्टर्स ना बहुत कंपलसरी हो जाएगा। जैसा कि अभी देखिएगा एजुकेशन सेक्टर में जिनके पास भी मास्टर्स नहीं है उन, उनको पढ़ाने के का अलाउ नहीं है। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि मास्टर्स ज़रूर कर लीजिए, कॉरेस्पॉन्डेंस से कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, बट कर ज़रूर लीजिए। और प्लीज़ इंटरव्यू को जब भी आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो जो जो सामने वाले जो चीज़ें आपको फीडबैक आपका दे रहा है तो देखिए उसमें से क्या लेने लायक है, क्या नहीं है। जो लेने लायक है उसे ले लीजिए कि हाँ चलो मुझे इस चीज़ पर काम करना है। जो चीज़ लेने लायक नहीं है वो आपको डीमोटिवेट कर रहा है, आप छोड़ दीजिए उसको वहीं पे, आगे बढ़िए। अगर ऐसा रहेंगे तो फिर वहीं के वहीं बैठे रह जाएंगे, डीमोटिवेट होकर एकदम लो फील करेंगे आप। तो मेरा आप लोगों से बहुत बहुत एक नम्र निवेदन समझ लीजिए कि इंटरव्यूज़ की फ्रीक्वेंसी बढ़ा दीजिए। कंपनी तरह तरह की मिलने वाली, लाला कंपनी भी बहुत सारी है यहाँ भरी पड़ी है, दिल्ली एनसीआर में तो बथेरे भरी भरी है। तो इसलिए मैं सबको सजेस्ट करूँगा कोशिश कीजिए आराम से टाइम लीजिए और इंटरव्यूज़ कंडक्ट करवाइए और लगातार इंटरव्यूज़ दीजिए दबा के, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना रखते हैं और फिर मिलेंगे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।